हाय गाइस तो आज आपने देखा मार्केट के अंदर क्या हुआ। अगर आपको नहीं पता, मार्केट पच्चीस हज़ार से पच्चीस चार सौ तक गई, चार सौ पॉइंट एक घंटे के अंदर which is very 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 rare अगर आप इन परसेंटेज पर्सपेक्टिव पुट करोगे तो वन दो परसेंट का मूव एक घंटे में आना एकदम से बहुत ही मुश्किल होता है। ठीक है? बट अब इसका कोई सोल्यूशन नहीं है। ठीक है? अब मैंने बहुत ट्वीट पढ़े, ये manipulation है मार्केट के अंदर, ये है, वो है। लेकिन मैं ये जानना चाहता हूँ कि मान लो manipulation है तो इसका सॉल्यूशन क्या है? अब आप क्या कर लोगे? अब अगर आप ये माइंडसेट से अपने आप को रोक के रखोगे ना हमेशा कि दूसरे पे ब्लेम डालता रहूँ अपने लॉसेस के लिए, अपने सिस्टम के लिए, स्ट्रैटेजी के लिए, तो कोई फ़ायदा नहीं। ठीक है? इन दी एंड आप बस ब्लेम ही कर पाओगे कि यार इसके ऐसे हो गया, तो कोई पॉइंट नहीं ना, राइट? बट एक्चुअल में अगर मैं बात करें तो इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका सॉल्यूशन बहुत सिंपल है। आप जो भी स्ट्रैटेजीज कैरी फॉरवर्ड कर रहे हो उन्हें रिस्क डिफाइन करना शुरू कर दो, क्योंकि ये जो मूव्स आ रहे हैं ना, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, एग्जाम्पल से एक्सप्लेन करूँगा। आ, हमारा ये Nifty का ट्रेड था, अब देखो फ्री था, कहीं भी जाती लॉस नहीं हुआ, ठीक है, हम बच गए। लेकिन मैं आपको अपना बैंक Nifty का दिखाता हूँ ट्रेड जो मैंने इस हफ्ते लिया है। देखो सब में रिस्क डिफाइंड है, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा रिस्क है, वन इस टू वन, दो हज़ार के बारह हज़ार, रिस्क हमेशा स्टेबल है। फोर्टी के देखो, आप देखोगे तो फोर्टी के थर्टी फोर थाउजेंड, ये अगले हफ्ते का ट्रेड है, तो ये अब ऐसे पड़ा है थर्टी सिक्स के थर्टी एट। लेकिन एक चीज़ समझो, अगर मैं बैंक Nifty पे आऊँ अभी, ये ये नॉर्मल बिहेवियर नहीं है कि हम डाउन साइड को पूरा टेस्ट करें, फिर गैप अप खुले, फिर अप साइड को पूरा टेस्ट करें। भाई एक ही दिन के अंदर आप समझो, पहले हम फिफ्टी वन फोर हंड्रेड से फिफ्टी नाइन हंड्रेड आए, पाँच सौ पॉइंट नीचे आए। अगले दिन हम पूरे नौ सौ पॉइंट की रैली दे रहे हैं, तो इनको मैनेज करना इतना आसान बिल्कुल भी नहीं है। तो वही बात आती है, इसका सोल्यूशन क्या है? इसका सिंपल सा सोल्यूशन है, आप अपनी स्ट्रैटेजी को रिस्क डिफाइन करना शुरू कर दो। आपको telegram ज्वाइन करना है, नीचे telegram का लिंक है, आप जा सकते हो, आइडियाज़ ले सकते हो, उनसे सीख सकते हो, कोर्सेज हैं आप वो कर सकते हो, जो भी आपको कंफर्टेबल लगे, आपके बजट में हो, जो भी आपको सही लगे आप वो करो। बट मैंने यहाँ पे भी ये लिखा है कि मैं ये आइडिया शेयर करता हूँ डिफरेंट काइंड ऑफ ट्रेड्स के, जो आप बना सकते हो, जो मैं बनाता हूँ, ठीक है। बट एक यही अपडेट देनी थी, so thank you for watching. बाकी देख।